हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका लोक ज्ञान दर्पण पर। मैं धीरज राणा आपका स्वागत करता हूँ। आज की इस वीडियो में हम अध्ययन करेंगे भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड विलियम बेंटिंक के बारे में। लॉर्ड विलियम बेंटिंक जो कि बंगाल के अंतिम गवर्नर-जनरल थे और भारत के प्रथम गवर्नर-जनरल के रूप में जिनको जाना जाता है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक को। 1833 में इनको भारत का गवर्नर-जनरल नियुक्त किया गया था, यानी 1833 के चार्टर एक्ट के तहत। अगर हम देखें, लॉर्ड विलियम बेंटिंक बड़े उदारवादी सुधारवादी नीति के थे। परिणाम स्वरूप इन्होंने भारत में बहुत से सुधार किए, जिसके लिए लॉर्ड विलियम बेंटिंक को जाना जाता है। कभी-कभी एग्जाम में आपसे ये भी पूछ लिया पूछ लिया जाएगा कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक को भारत में सर्वप्रथम किस पद के रूप में भेजा गया था। तो याद रखिएगा, इनको सर्वप्रथम मद्रास में 1803 ईस्वी में गवर्नर-जनरल के पद के रूप में भेजा गया था और 1827-28 में यानी इनको बंगाल का अंतिम गवर्नर-जनरल बनाया गया और 1833 में इनको भारत का प्रथम गवर्नर-जनरल बनाया गया है। आजकल क्वेश्चन थोड़ा राइट से या लेफ्ट कर कर पूछ लिया जाता है, तो आपको इन तीनों पॉइंट को अच्छी तरह से याद रखना है। अब इन्होंने जो जो सुधार किए थे भारत के अंदर, वे हम देख लेते हैं। फर्स्ट वन है सती प्रथा पर रोक लगाई थी अठारह सौ उनतीस में बंगाल में। आपको पता ही होगा सती प्रथा के बारे में, फिर भी मैं एक बार रिकॉल कर देता हूँ। एक्चुअली हमारे देश में ये होता था कि किसी भी औरत का अगर पति मर जाता है तो उस औरत को अपने पति के साथ चिता पर जलना होता था, जो कि एक क्रूर प्रथा थी। इस प्रथा को इन्होंने एक कानूनी पजामा के रूप में इसको प्रतिबंध किया था भारत में, बंगाल में सॉरी, अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। याद रखिएगा, राजा मोहन राय ने इस सती प्रथा को रोक लगाने के लिए बहुत सामाजिक सुधार के रूप में कार्य किया था और इसको पूर्ण रूप से जो प्रतिबंध किया था वो किया था लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने अठारह सौ उनतीस में। और 1830 में बंगाल के साथ साथ बम्बई व मद्रास में भी इस प्रथा को पूर्ण तरह से रोक या प्रतिबंधित कर दिया गया था। नेक्स्ट किया था इन्होंने ठगी प्रथा पर रोक, जो कि 1830 में इन्होंने इसको प्रतिबंधित कर दिया था। याद रखिएगा, यहाँ से भी अब ऐसा क्वेश्चन पुट किया जाता है कि किसके द्वारा किया गया था, तो वे थे लॉर्ड विलियम बेंटिंक, लेकिन किसके अंतर्गत किया गया था, तो वे थे कर्नल सीलीमैन के द्वारा। यानी लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने कर्नल सीलीमैन को इस ठगी प्रथा को रोक लगाने के लिए एक कर्नल के रूप में नियुक्त किया था। अब हम यहाँ से दो क्वेश्चन आपके कवर हो जाते हैं कि किसके समय में हुआ था, लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय में, और किस कर्नल या किसके अंतर्गत किया गया था, तो वो थे कर्नल सीलीमैन के द्वारा। नेक्स्ट है अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाना, जो कि 1835 ईस्वी में किया गया था। याद रखिएगा, इन्हीं के द्वारा इन्हीं के द्वारा भारत में शिक्ष अंग्रेजी का जो एक माध्यम था वो बनाया गया शिक्षा के रूप में। इन्होंने एक एक बात महसूस की कि अगर भारत में अपने राज्य को सुदृढ़ रूप से ब्रिटिश संविधान को या ब्रिटिश साम्राज्य को बढ़ाना है या और मजबूत करना है तो यहाँ के लोगों को अंग्रेजी में शिक्षा देना अनिवार्य करना होगा। और इसी के माध्यम के रूप में इन्होंने भारत में अंग्रेजी शिक्षा का माध्यम शुरू किया, जो कि आज तक हिंदुस्तान के अंदर है। यानी अब एक रूप में देखा जाए तो एक साइड में अंग्रेजी माध्यम के रूप में शिक्षा दी जाती है, तो वो भारत के गवर्नर-जनरल, जो प्रथम गवर्नर-जनरल थे लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय से ही शुरू किया गया था। I think यहाँ से आपको ये भी कवर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, सरकारी सेवा में भेदभाव का अंत किया गया था। यानी पहले ये होता था हमारे समाज में कि जो भी सरकारी नौकरी होती थी वो उच्च कुल के जो व्यक्ति होते थे उन्हीं को दी जाती थी या उन्हीं को ही मिलती थी। उन्होंने इस व्यवस्था को पूर्ण रूप से प्रतिबंध किया था। सरकारी सेवा में भेदभाव का अंत किया था 1833 ईस्वी के चार्टर एक्ट के तहत। याद रखिएगा, I think आपको ये पॉइंट है जो वो अच्छी तरह से रिकॉल, अच्छी तरह से कवर हो गए होंगे। मैं आप एक बार इसको रिकॉल कर देता हूँ। जैसे फर्स्ट वन है सती प्रथा 1833, सॉरी अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा, ठगी प्रथा 1830 में, और अंग्रेजी शिक्षा का माध्यम 1835 में, और सरकारी सेवाओं में जो एक भेदभाव होता था उसको भी अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के तहत इसको भी समाप्त कर दिया गया था। तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक के बारे में सिर्फ इतने ही क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। I think सभी क्वेश्चन आपको कवर हो गए होंगे आपके। नेक्स्ट देखते हैं हम चार्ल्स मेटकाफ, जो इनका समय था वो था 1835 से 1836। दोस्तों याद रखिएगा, ये सिर्फ ज़्यादा टाइम के लिए गवर्नर-जनरल नहीं बने थे भारत के, I think मुश्किल से दो साल के ही बने थे। इनको सिर्फ भारत में अगर जाना जाता है तो वो जाना जाता है समाचार पत्रों का मुक्तिदाता। एक्चुअली भारत में हो, होता था उस समय पर कि सम, जो कोई भी पत्रिका या समाचार किसी को भी छापना होता था तो उनको ब्रिटिश प्रशासन से उसकी आज्ञा लेनी पड़ती थी या उसको अपना रिपोर्ट दिखाना पड़ता था, तभी उसको वे समाचार पत्र को तभी उसको छाप सकते थे। लेकिन चार्ल्स मेटकाफ ने इस नीति को ख़त्म किया। बहुत बार क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है दोस्तों कि जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे उनके समय में समाचार पत्रों को जो इस पर बैन लगा हुआ था उसको ख़त्म करने का एक प्रावधान शुरू किया था। लेकिन जो अंतिम रूप से एक कानूनी पजामा पहनाया था वे थे चार्ल्स मेटकाफ। I think आपको ये भी कवर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लॉर्ड ऑकलैंड, जो कि 1836 से 42 तक भारत के गवर्नर-जनरल रहे। अगर देखा जाए तो इनको एक जीटी जो रोड है, ग्रांड ट्रंक रोड के रूप में जिनको जाना जाता है, उसी के ही रूप में ही इनको जाना जाता है। जीटी रोड के बारे में देख लेते हैं, जिसको शेर शाह सूरी के द्वारा बनाया गया था, जिसे आज ग्रांड ट्रंक रोड के रूप में जाना जाता है। दोस्तों याद रखिएगा, वर्तमान में एन एच वन और एन एच टू को सम्मिलित रूप को हम ग्रांड ट्रंक रोड के रूप में जानते हैं। यहाँ से भी आपके सारे क्वेश्चन कवर हो गए। जैसे एक बार रिकॉल कर लेते हैं, जो चार्ल्स मेटकाफ थे समाचार पत्रों का मुक्तिदाता इनको जाना जाता है, और लॉर्ड ऑकलैंड को 1836 और 42 में इनको जीटी जो रोड थी उसके इन्होंने शेरशाह सूरी जो रोड था उसको जीटी रोड के रूप में जाना जाता है, जिन्होंने इसको बना दिया था। आशा करता हूँ दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने बहुत कुछ सीखा होगा, जो आपकी आगामी परीक्षा की दृष्टि से बहुत उपयोगी सिद्ध होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। आपकी परीक्षा बेहतर जाए, आपको सफलता मिले, इसी मनोकामना के साथ मैं विदा लेता हूँ। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।